इस विडियो में हम मैंन फंसन का संटेक्स लिखेंगे जो मैंन फंसन का जो संटेक्स होता है वह बहुत ही सिंपल होता है और यहां पर सबसे पहले हम मैंन फंसन का जो संटेक्स है इसको हम लिख देते हैं तो यहां पर पहले हैडल फाइल इंक्लूब यहां पर हमने रिटर्ण टाइप इंट लिया है इसके बाद यहां में फंसन दिखेंगे यह हमारा में फंसन है तो इसके आगे हम डबल कोष्ट लगा देंगे और नीचे में इस फंसन का बोडी होगा और इसी बोडी की अंदर हम में फंसन को डिखाइड करते हैं यहां पर हम सिंपल जेरो रिटर्ण करेंगे चुकि हमने में फंसन का जो रिटर्ण टाइप है वो इंट दिया है दिया हमने तो यहां पर रिटर्ण क्या करेंगे जेरो को रिटर्ण करेंगे तो जो syntax होता है main function का इसी तरीके से यहां पर उपर साड में हम header file include करते हैं जो header file का नाम होता है वो इस वाले चीन के अंदर हम header file का नाम लिखते हैं तो यहां पर हम कौन सा header file लेंगे stdio.h header file लेंगे तो इसको हम दीख देते हैं header file का नाम तो यहां पर हमने header file का नाम दिया है और hatch include हमेशा लिखते हैं और यह वाले जो ghost हैं दोनों side से इसको भी हमेशा लिखते हैं और इनके बीच में हम जो लिखते हैं वो header file का नाम होता है यहां तक तो हम समझ गए और यहां पर हमने man function लिखा है इसके बाद यहां पर post लिखे हैं और open curly bracket और close curly bracket ठीक है और यह man function का body बन गया और last में हमने return 0 लिखा है क्योंकि हमने यहां पर int लिखा यहां पर int लिखने का मतलब यह है कि man function integer type का value return करेगा तो यहां पर हमने return किया last में 0 तो ठीक है यहां तक program अगर हम चाहते हैं कि यहां कुछ भी return ना हो तो इसके लिए यहां पर जो है क्या करेंगे int के जगा यहां पर int के जगा हम लिखेंगे बॉइड तो बॉइड यहां पर लिख देते हैं जब हम वाइड लिखते हैं तो हम यहां पर यहां पर वाइड लिखने का मतलब यह है यहां पर वाइड लिखने का मतलब यह है कि हम last में कुछ भी return नहीं करने वाले हैं यानि main function जो है कुछ भी return नहीं करेगा तो इसको नहीं भी लिखेंगे ध्यान रहे अगर हम यहाँ पर main function का return type void लिखते हैं तो last में कुछ भी return नहीं करेंगे ठीक है और अगर हम यहाँ पर int लिखते हैं return type तो यहाँ पर पिछले बार जो हमने लिखा था return 0 वो लिखना पड़ेगा या 0 के अलावा कुछ और integer value को आप return कर सकते हैं ठेक है यह हमारा main function का syntax है हमने पिछले बार copy में समझा था वहीं बना यहाँ पर coding करेंगे तो यहाँ पर coding करते हैं जो पिछले बार हमने copy में समझाता तो यहाँ पर clr clr s c r यह हमारा function का नाम है और इसको semicolon देंगे तो इसका मतलब यह है कि हमने यहाँ पर जो लिखा इसका मतलब यह है कि हमने c lr s c r फंसन को call किया है ठीक है इसके बाद सबसे पहले यहाँ पर हम comment करेंगे इसको comment कर देते हैं ताकि हम practical देख पाएं कि इसका जो काम है वो क्या है ठीक है इसको comment कर दिया comment करने का मतलब यह है कि compiler इसको raid नहीं करेगा यानि इसको ignore कर देगा या skip कर देगा इसको run नहीं करेगा अब हम दुसरा code लिकेंगे print app का तो यहाँ पर जो है print app function पर एक message पास करेंगे वो message screen पर print होगा तो यहाँ पर print app function को call कर लेते हैं पी आर आई एन टी एप और यहाँ पर कोश्ट लेंगे और इसके बीच हम डबल कोमा लगाएंगे डबल कोमा लगा दिए और जो message हम पास करेंगे यहाँ पर वो double कोमा के अंदर से ही होगा तो यहाँ पर hello word लिक देते हैं यहाँ पर हम डबल कोमा के अंदर जो hello word लिखा है यहीं हमारा screen पर print होगा और यहाँ पर हम सेमी कॉलम लगा देते हैं तो यहाँ पर सेमी कॉलम लगा दिए तो यहाँ पर हम गेच पंसन का प्रियू करेंगे तो गेच पंसन को यहाँ पर कॉल करेंगे तो यहाँ पर जी ए जी ए टी सी एच ठीक है डबल कोष्ट छोटा कोष्ट इसके बाद कॉमा सेमी गलोब अब हमारा गेच पंसन कोल हो चुका है तो अब हम कोड को क्या करेंगे कंपाइल करके देखेंगे एरोर है कि नहीं तो यहाँ पर एरोर कुछ ना कुछ जरूर होगा तो यहाँ पर कंपाइल किये तो यहाँ पर जो हमारा एक एरोर सो कर रहा है तो सायद यह हेडर फाइल का होगा तो यहाँ पर हमने सही कहा था यहाँ पर लिखा है पंसन यहाँ दोस्तों जो एरोर आया था वह एरोर क्यों आया था इसको पहले समझेंगे यह जो गेच है यह एक फंसन है ठेक है यह क्या है प्रेडिपाइन फंसन यानि इसको पहले से ही डिपाइन के आगया है और CLRHCR फंसन भी प्रेडिपाइन फंसन है जो पहले से डिपाइन के आगया और प्रिंटेब भी एक फंसन है जो पहले से ही डिपाइन के आगया तो यहाँ पर जो इंक्लूड stdio.h यह एक header file है जो यह print app एक function है इस function को stdio.h header file में define के आगे है तो यहाँ पर हम print app function का इस्तिमाल कर रहे हैं तो इसलिए हमें यहाँ पर यह print app function जिस भी header file में define है इसको यहाँ पर हम हमें लिखना पड़ता है पर side में header file को यहाँ पर लिखना पड़ता है तो यहाँ पर get function जिस भी header file में define है उसको यहाँ पर हमें देना पड़ेगा तो यहाँ पर एक help लेंगे कि get function कौन से header file में define है तो यहाँ पर एक side में help का option है और यहाँ पर topic search पर जाएंगे और यहाँ पर लिखेंगे get ch get ch enter कर देंगे तो यहाँ पर बता रहा कि यह get function जो है कौनायो.h header file में define है तो इसी get function को यहाँ पर हमें declare करना पड़ेगा तो यहाँ पर declare कर लेते हैं है एच इंक्लूड include इसके बाद यहाँ पर कौनायों c o n i o dot h इसको हम बंद कर देंगे अब हम इस बार compile करेंगे कि error है यहाँ पर दोस्तों हमारा जो error है वो खतम हो चुका है यहाँ पर message में हमें दिखा रखा यह वार्णेम भी हमारा जीरो है और एरर भी हमारा जीरो है ठीक है अब हम प्रोग्राम को जो है रन कर सकते हैं तो रन करते हैं तो इसके लिए यहां पर रन का उप्शन है इस पर किलिक करेंगे तो यहाँ पर दुस्तों हमारा जो result है यहाँ पर hello board सबसे नीचे लिखा हुआ है लेकिन साथ में जो है कुछ है यहाँ पर message भी आ गया है output window में और यह message जो है application में पहले से ही रहता है तो इसी को clear करने के लिए हमें CLR SCR फंसन को इस्तमाल करना पड़ता है यहाँ पर क्या लिखा turbo c for android drive c in mounted as local directory यह एक message है जो by default रहता है और हमारा जो output है सबसे निचले भाग में जहाँ पर billing कर रहा है cursor वहाँ पर hello board लिखा हुआ है यहीं हमारा output है और बाकी बात जो कुछ भी message है वो by default पहले से था तो इसको clear करने के लिए हमने यहाँ पर CLR SCR फंसन का प्रयूग किया तो यहाँ पर कोई भी key press करेंगे तो coding वाले पार्ट में हम चले जाएगे तो कोई भी key press कर देते हैं तो यहाँ पर फिस से हम coding वाले पार्ट में चलेगी तो यहाँ पर हमारा CLR SCR फंसन है जो extra में से जाया था उसको clear करेगा इसलिए यहाँ पर first में CLR SCR फंसन का प्रयूग किये हैं तो इसको यहाँ से comment हटा देते हैं अब हमारा जो compiler है वो CLR SCR फंसन को भी read करें तो यहाँ पर फिर से compile करके देखेंगे ऐसा भी हो सकता है कि CLR SCR फंसन कोई दूसरे header file में define है और उस header file को यहाँ पर include ना किया हो तो इसके लिए हमें चेक करने के लिए error है कि नहीं तो यहाँ पर compile का option है इसको click करेंगे तो दोस्तों यह कोई भी error सो नहीं कर रहा है इसका मतलब यह है कि CLR SCR फंसन को नायों.h header file में define है या htd io.h में define होगा तो अगर आप जाना चाहते हैं कि कौन से header file में define है तो यहाँ पर आप help ले सकते हैं तो यहाँ पर हमारा जो error है वो बिल्कुल खतम हो चुगा तो यहाँ पर run करेंगे यहाँ पर run करने पर जो हमारा output है hello word print होके आ चुका है और हमारा जो message पिछले बार आया था वो बिल्कुल नहीं आया अब सिर्फ hello word हमारा हमने जो print करने के लिए program बनाये था hello word message को वहीं वहला message हमारा screen पर print हो चुका है तो इतना ही इस program का काम था तो यहाँ पर जोस्तों cursor जो है रुका हुआ है यहाँ पर वास्ता में गैच पंसन हमने last में इस्तिमाल किया है program में उसी का वज़स से यह program अभी रुका हुआ क्योंकि वह एक characters या कोई भी की प्रेस करने का इंतिजार कर रहा है तो यहाँ पर अगर कोई भी की प्रेस कर देते हैं तो हमारा program खतम हो जाता है अगर हम गैच पंसन का परियोग हमें पता भी नहीं चलता औरना हम इस message को देख पाते हैं तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं गैच पंसन को call करने की वज़से तो यहाँ पर हमने गैच पंसन पर हमारा control रुका हुआ तो यहाँ पर कोई भी की प्रेस कर देंगे तो हमारा जो program है वो खतम हो जाएगा और हम coding वाले पार्ट में चले जाएंगे तो कोई भी की प्रेस कर देते हैं यहाँ पर हमने प्रेस कर दिया ठीक है तो यहाँ पर देखेंगे कि गैच काम किया है देखो गैच फंसन को यहाँ पर हम कमेंट कर देंगे तो यहाँ पर हम कमेंट कर देंगे यानि अब compiler इसको रेडिन नहीं करेगा यानि इसको एगनूर कर देगा तो यहाँ पर जब रन करेंगे तो हमारा जो program रन होगा और हेलो बड़ जो है आटपूट इसक्र हो जाएगा और इसी कोडिंग वाले पार्ट में हम बहुत फास्ट में आ जाएंगे जिसके वजह से हमें आटपूट इसक्रिम पहलो वर्ड प्रिंट करके दिखाए नहीं देगा और हमें लगेगा कि हमारा program में कुछ घडबड़ है ऐसा नहीं है तो अभी रन करके देखे देखेंगे थोड़ा सा हलका सा बिलिंक हो गया है इसका मतलब यह है कि जो प्रोग्राम रन तो किया लेकिन हमें आटपूट नहीं देख पाएं तो अगर हम यहां पर गैच फंसन की आगे से कमेंट हटा देंगे तो अब यह कंपाइलर इस गैच फंसन को रीड करेगा ठीक आटपूट की देख पाएंगे तो अब रन करेंगे तो यहां पर हम आडपूट नहीं स्क्रीन को देख पाएंगे यहां पर हेलो बार्ड करते हमें प्रिंट दिखाय देख दे रहा रहा है और हमारा जो कंट्रूल है व्रह we की प्रेस करेंगे तो गैच फंसन क्या करेगा उसकी यानि मान लेते हम यह हम प्रेस करते हैं तो उसकी वाड को करेक्टर्स को कैच करेगा गैच फंसन का काम कंप्लीट हो जाता है और प्रोग्राम हमारा जो है खतम हो जाता है इंड हो जाता है तो यहां पर हम की जो है प्रेस उसको हम देख पाएंगे तो यहां पर की प्रेस करेंगे थो हमारा प्रोग्राम् देंगे तो हमारा जो है यहाँ पर हम main function को बता रहे हैं कि main function यहाँ पर operating system को यह बता रहे हैं कि यह main function कोई भी value return नहीं करेगा अगर यहाँ पर हमने board लिखा है तो यहाँ पर हम बता रहे हैं कि main function जो है कुछ भी return नहीं करेगा लेकिन यहाँ पर last में फिर भी हम कुछ भी return करते हैं तो यहाँ पर error so करेगा तो चलो इसको practical करेंगे तो यहाँ पर return zero यहाँ पर हमने zero को return किया है तो इसको compile करके देखेंगे कि error है कि नहीं तो यहाँ पर दूस्तो error आ चुका है क्योंकि हम यहाँ पर पहले भी बता दिये हैं कि हमें कोई भी value return नहीं करना है लेकिन हमने यहाँ पर फिर भी जब जहस्ते जो है integer type का जो value है इसको return किया है अगर हम यहाँ पर zero return नहीं करेंगे तब क्या होता है अब यहाँ पर compile करके देखेंगे दोस्तों यहाँ पर error नहीं आ रहा है इसका मतलब यह जो भॉइड है यह बता रहा है कि मैंफंसर कुछ भी return नहीं करेगा और यहाँ पर जो है हमने कुछ भी return नहीं किया है इसलिए जो है अमारा compiler error नहीं कर रहा है और अमारा program जो है अभी run कर सकता है अगर हम यहाँ पर int देते हैं यहाँ पर white के जगा इंट लिखेंगे इंट यहाँ पर int हमने लिख दिया है और सब माल लते हैं यहाँ पर हमने कुछ भी return नहीं किया है तो दोस्तों इसको run करेंगे ना तब हमें error so करें तो इसको पहले compile करेंगे तो यहाँ पर जो है हमारा एक warning दिखा रहा है लेकिन यहाँ पर error नहीं है क्योंकि यहाँ वार्णिंग में हमें कहेंगा कि कुछ ना कुछ आपको return करना है तो यहाँ पर आपको return करने के लिए बोल रहा है अगर आप इसको run करेंगे तो code run करेंगा और यहाँ warning से हमें यह बता रहा है कि आपको यहाँ पर return करना है तो अगर यहाँ पर return करेंगे 0 तो हमारा जो compiler है वो warning नहीं देगा तो यहाँ पर return लिखेंगे return type नहीं देने के वज़े से सो कर रहा है तो यहाँ पर return करेंगे 0 ठीक है तो यहाँ पर 0 return करेंगे return यहाँ पर हम 0 return करेंगे तो हमने यहाँ पर 0 return कर दिया है तो इसको run करेंगे compile करेंगे पहले तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि warning भी हमारा 0 है और error भी हमारा 0 है और जब हम code को run करेंगे तो हमारा program run करेंगे तो यहाँ पर हम screen पर hello board print करके दिखाए दे रहा है तो यहाँ पर कोई भी key press करेंगे तो हमारा program है वो खतम होगा ठीक है यहाँ पर complete हो चुका है दूस्तों जो हमें return जो देना पड़ता है और इसका क्या काम है इसके बारे में भी जान लेते हैं जो यह main function है इसके अंदर हम code लिखते हैं ठीक है और यह main function जो है main function को कौन कोल करता है operating system और operating system main function को कौल करता है तो यहाँ पर जो है जब main function को कौल किया जाता है तो main function जो है execution start करता है उपर से नीचे की तरब यानि up से down की तरब execution start करता है और जब execution करते हुए जब main function के last वाले statement पर चला जाता है तो उसको return मिलता है तो यहाँ पर हम चार return करते हैं 0 और जैसे ही 0 return करेगा चला जाता है जो है तो एक्टा हुए करते हैं